नमस्कार साथियों, Polytechnic Pathshala में आप सभी का स्वागत है। थर्ड सेमेस्टर में digital_electronics आपको पढ़ाया जा रहा है। तीसरा चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है Boolean algebra, ठीक है। तो अब आपको जो है पिछले लेक्चर में कुछ नियम से छूट गए थे, हालांकि पढ़ा तो सब दिए गए हैं लेकिन एक क्रम से जो है नियम को लिखवाना था तो वो छूट गया है, उसको आज देख लेते हैं। फिर उसके बाद कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जिसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो एक नियम है आपका, जैसे x प्लस आपका y बराबर आपका क्या होगा, y प्लस x हो जाएगा, ठीक है। इसे आप पढ़े थे। और ये कौन सा लॉ है, कम्यूटेटिव लॉ है, ठीक है। और एंड गेट के फॉर्म में आप x y लिख सकते हैं या फिर y इसे x लिख सकते हैं। ग्रुपिंग की बात है, जैसे x को y के साथ ग्रुप कीजिए, या ग्रुपिंग का मतलब नहीं है, कम्यूटेटिव मतलब अगर चेंज कर रहे हैं, जैसे y को x के साथ चेंज कीजिए या फिर x को y के साथ चेंज कीजिए, तो उसके आउटपुट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उसका रिजल्ट क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे x पहले है, y बाद में है, यहाँ पर y पहले है, x बाद में है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, मल्टीप्लिकेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये कौन सा लॉ कहलाता है, कम्यूटेटिव लॉ कहलाता है, ठीक है, कम्यूटेटिव लॉ। और उसके बाद आपका आ जाता है x प्लस y प्लस आपका z, x प्लस, अब यहाँ पे देखिए y का z के साथ ग्रुपिंग है, तो आप इधर लिख सकते हैं कि x प्लस y प्लस आपका क्या हो गया, z होगा। देखिए y का z के साथ ग्रुपिंग है, यहाँ पर x का y के साथ ग्रुपिंग है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आप ऐसे लिखिए चाहे आप ऐसे लिखिए, इसके बारे में आपको बताया गया था। और इसी को लिख सकते हैं x प्लस y प्लस आपका z लिख सकते हैं, ठीक है। रिजल्ट आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा। अब जैसे ये तो आर, आर के फॉर्म में था, आर एक्सप्रेशन, अगर एंड एक्सप्रेशन दिखाना चाहते हैं तो जैसे x फिर आपका क्या हो जाएगा, वाई जेड, फिर बराबर, देखिए यहाँ पर y का z के साथ ग्रुपिंग है, y का किसके साथ ग्रुपिंग है, z के साथ ग्रुपिंग है, तो यहाँ पर x का y के साथ ग्रुपिंग है और इंटू क्या हो जाएगा, z। अब इसी को बराबर आप क्या लिख सकते हैं, एक्स वाई जेड लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा लॉ कहलाता है, साहचर्य का नियम, एसोसिएटिव लॉ। इसे क्या बोलते हैं आप, एसोसिएटिव होगा ना, एसोसिएटिव लॉ।
तो ये नियम आप लिख लीजिएगा। उसके बाद एक है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, कि जैसे मान लीजिए अगर यक्स है और वाई और प्लस आपका क्या है जेड है, ठीक है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, यक्स को वाई के साथ कर दीजिए मल्टीप्लिकेशन और प्लस जो है यक्स को जेड के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जैसे सामान्य बीजगणित में होता था, ठीक है। और जैसे आपका एक है W plus Y W plus X और कोष्टक में फिर है Y plus Z, Y plus Z. तो जैसे सामान्य बीजगणित में मल्टीप्लिकेशन करते थे इसका ना, वैसे ही कर सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, W Y plus Y W Y W Y plus Y Z W Z, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन होगा तो X Y plus X Z, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा आपको कि जैसे अगर ऐसा एक्सप्रेशन आपको दिखता है तो आप उसे इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। कैसे, देखिए यहाँ पर कितने गेट की ज़रूरत पड़ेगी, एक एंड गेट, दो एंड गेट, तीन एंड गेट और चार एंड गेट, और सबको जोड़ने के लिए एक और गेट ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे पांच गेट की ज़रूरत है। और यहाँ पे कितने गेट की ज़रूरत है, केवल तीन गेट की ज़रूरत है। एक तो आर गेट हो गया, दो आर गेट हो गया, और उसके बाद दोनों को एंड करने के लिए एक एंड गेट की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे पांच गेट की ज़रूरत है, यहाँ पे तीन गेट की ज़रूरत है, ठीक है। तो इसलिए सिंप्लीफिकेशन होना ज़रूरी है। तो अगर कहीं भी ऐसा एक्सप्रेशन दिखे तो आप उसे ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। और कहीं भी अगर आप ऐसा दिखे तो उसे आप ऐसा लिख सकते हैं। कैसे, देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको तीन गेट की ज़रूरत है, एक एंड गेट, दो एंड गेट और दोनों को जोड़ने के लिए एक आर गेट की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर जो है दो ही गेट की ज़रूरत पड़ेगी, एक तो आपका आर गेट की ज़रूरत पड़ेगी और इसको और इसको एंड करने के लिए एक एंड गेट की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इस वजह से जो है ये, अगर ये सारी चीज़ें आप जानते रहेंगे ना तो आप सिंप्लीफिकेशन अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ये कौन सा लॉ है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद कुछ अन्य नियम भी थे जैसा कि मैंने आपको बताया था।
जैसे यक्स प्लस यक्स वाई, ठीक है, इसको आप क्या लिख सकते हैं, यक्स लिख सकते हैं, और उसके बाद जो है यक्स प्लस वाई जेड, इसी को आप क्या लिख सकते हैं, X plus Y X plus Z, ठीक है। इस तरीके से भी आप क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। और यक्स प्लस यक्स का बार वाई बराबर यक्स प्लस वाई लिख सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ कैसे था मैंने आपको बताया था, और ये तीनों अदर ला में आते हैं, अदर ला, ठीक है। आपको इसके बारे में क्या किया गया था, बताया गया था। वैसे थर्ड सेमेस्टर में स्टूडेंट्स बहुत कम देख रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से आपको पढ़ाया जा रहा है। इससे पहले digital_electronics में दो चैप्टर ख़त्म हो गया, ये तीसरा चैप्टर चल रहा है। और इससे पहले भी आपको मशीन फर्स्ट और मेजरमेंट आपको अच्छे तरीके से पढ़ा दिया गया है, ठीक है। जिसको पढ़ना है यूट्यूब चैनल या Polytechnic Pathshala ऐप पर जा कर के उसे अच्छे तरीके से पढ़ सकता है। फिलहाल digital_electronics तो यूट्यूब पे ही चल रहा है, और शायद मशीन फर्स्ट और मशीन सेकंड भी यूट्यूब पे ही है, जो कि पहले से ही पढ़ाया जा चुका है, उसे आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस आपको पढ़ाए जाएंगे, जैसे बूलियन एक्सप्रेशन को सरल कीजिए। कुछ बूलियन एक्सप्रेशन है, बूलियन बूलियन एक्सप्रेशन को आप सरल कीजिए, ठीक है। तो पहला है एक्सप्रेशन दिया है y बराबर कोई एक्सप्रेशन है, y बराबर कोई एक्सप्रेशन दिया है A B bar D plus आपका A B bar D bar, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसमें सबसे पहले देखिए क्या दोनों में क्या कॉमन है, ठीक है। जैसे ए बी बार इसमें भी है, ए बी बार इसमें भी है, तो ए बी बार आप कॉमन ले लीजिए, ए बी बार कॉमन ले लेंगे तो डी प्लस आपका डी बार मिलेगा। अब आपको पता है कि डी प्लस आपका डी बार कितना होता है, कितना हो सकता है, ये चीज़ तो आप पहले से ही पढ़े हैं। अगर डी का मान जीरो ले लेंगे तो जीरो प्लस वन मतलब वन आएगा, किसके बराबर आएगा, वन आएगा। डी के दो वैल्यू हो सकते हैं, एक आपका जीरो हो सकता है और एक आपका वन हो सकता है। तो दोनों रख के देख लीजिए, जीरो रखेंगे तब भी वन आएगा, वन रखेंगे तब भी वन आएगा, ठीक है। तो इतने को आप क्या लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं। तो ए बी बार डॉट आपका वन आएगा, तो इसी को आप लिख सकते हैं ए बी बार लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। उसी प्रकार एक दूसरा एक्सप्रेशन है दिया है जो कि सॉल्व होगा, यही हमारा आंसर हो गया, ठीक है। एक दूसरा एक्सप्रेशन है दिया है ए प्लस बी, फिर उसके बाद दिया है ए प्लस बी। अब यहाँ पे इसके ऊपर क्या है, बार है, ठीक है। तो अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, इसे अगर आपको सॉल्व करना है तो सबसे पहले आप इसको मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तब जाके क्या होगा, ये सॉल्व होगा। तो सॉल्व होगा तो किसके बराबर आएगा आपका, उसको देखते हैं। जैसे यहाँ पे आपका दोनों का मल्टीप्लिकेशन कीजिए तो ए बार ए आ जाएगा, ए का इसमें गुणा होगा, फिर ए नहीं, ए बार का ए में गुणा होगा, फिर ए बार का बी में गुणा होगा, फिर प्लस आपका ए बार आपका बी आ जाएगा। अब बी का ए में गुणा होगा, plus A into B, A into B, B into A, A into B, कोई दिक्कत नहीं है, प्लस आपका बी डॉट आपका बी हो जाएगा, ठीक है। तो अब आपको पता है कि ए बार ए को क्या लिख सकते हैं, ए बार ए को क्या लिख सकते हैं, जीरो लिख सकते हैं। इसकी वैल्यू जीरो होगी, ये चीज़ तो आपको पहले ही बताया गया है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। आप पढ़े होंगे ना कि यक्स बार यक्स बराबर आपका क्या होगा, जीरो होगा। यक्स बराबर वन रखेंगे तो वन का बार डॉट वन बराबर आपका क्या होना चाहिए, देखिए वन का बार करेंगे तो जीरो डॉट वन बराबर आपका क्या हो जाएगा, जीरो ही आ जाएगा। अगर जीरो रखते हैं तो जीरो का बार कितना हो जाएगा, वन, तो जीरो का बार वन डॉट आपका जीरो हो जाएगा। तो जीरो का किसी में से गुणा होगा तो आपका जीरो ही आंसर आएगा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये चीज़ आपको पहले ही बता दिया गया था, देख लीजिए, क्योंकि बार बार वो चीज़ हमें बताना जो है टाइम बर्बाद करना के बराबर होता है। प्लस आपका ए बार बी प्लस आपका ए बी। अब यहाँ पर प्लस ध्यान से देखिए, बी बी डॉट बी को क्या लिख सकते हैं, बी ही तो लिख सकते हैं ना। बी का मतलब आप क्या है, बी डॉट बी का मतलब बी, जैसे एक का गुणा एक में करेंगे तो एक आएगा, उसी प्रकार Boolean Algebra में बी का गुणा किस में करेंगे, बी में, तो बी ही आएगा, ठीक है। तो ये हो गया।
अब यहाँ पर देखिए बी कॉमन है शायद, इसमें इसमें क्या है, बी कॉमन है, तो यहाँ पर ए बार और बी हो गया, फिर प्लस इसमें देखिए बी कॉमन है तो बी कॉमन ले लीजिए, फिर ए प्लस आपका वन, ए प्लस वन को क्या लिख सकते हैं, ए का मान जीरो रखेंगे तब भी वन आएगा, ए का मान एक रखेंगे तब भी वन आएगा। तो इसका मतलब है कि इसकी जो वैल्यू होगी क्या होगी, ए बार बी प्लस आपका बी और आपका वन आएगा, डॉट क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसमें बी कॉमन है, इसमें बी क्या है, कॉमन है, तो ए बार तो काम मतलब यहाँ पे तो बी दोनों में क्या है, कॉमन है ना, तो बी को कॉमन ले लीजिए, तो आपका ए बार प्लस क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसका मान क्या आ जाएगा, इसका मान अगर एक रखेंगे तो यहाँ पे आपका जीरो आ जाएगा, तब भी वन आएगा, ठीक है। जैसे ए बार प्लस आपका वन है तो ए की दो वैल्यू हो सकती है, जीरो या फिर आपका वन हो सकता है, ठीक है। तो पहले जीरो रखिए, तो जीरो का बार प्लस आपका वन बराबर आपका ये वन आ जाएगा, वन प्लस वन बराबर तब भी वन ही आएगा, ठीक है। अगर जीरो आप रखते हैं तो जीरो नहीं, वो जीरो तो रख के देख लीजिए, वन रखिए, वन का बार प्लस आपका वन बराबर आपका कितना, यहाँ पे सॉल्व करें तो ये जीरो प्लस आपका वन तब भी आपका कितना आ जाएगा, वन ही आ जाएगा ना। तो इसकी जो वैल्यू होगी क्या होगी, वन होगी, इसकी जो वैल्यू क्या होगी, वन होगी। तो इसका मतलब है कि बी डॉट आपका वन बराबर आपका कितना आ जाएगा, बी आ जाएगा। तो ये जो हमारा वाई का ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, सॉल्व हो गया ना। देखिए इतना बड़ा था लेकिन इसके बराबर आ गया, सोचिए। तो सॉल्व करने का तरीका चाहिए, तो वो जो नियम आपको पहले बताए गए थे ना, वो चीज़ आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। इसको पहले लिख लीजिए, फिर उसके बाद दूसरा बताते हैं। दूसरा क्या है इसी में मैं बता दे रहा हूँ, एक अलग से एक्सप्रेशन है। जैसे एक क्वेश्चन है, y बराबर आपका A B C D plus A B C D. देखिए यहाँ पे क्या है, फोर वेरिएबल्स हैं, फोर वेरिएबल्स हैं, तो इन चारों को एंड किया गया है, इसको भी एंड किया गया है, फिर इसका एंड और इसका एंड दोनों को जोड़ दिया गया है। तो इसमें जो है दो एंड गेट लगेंगे और एक आर गेट लगेगा, ठीक है। तो इसे कैसे सॉल्व करना है, अभी इसके ऊपर थोड़ा आधा अधूरा है, बार लगेगा, उसके बाद आपका डी हो जाएगा, फिर उसके बाद इसके सभी के ऊपर क्या है आपका बार है।
तो यहाँ पे एक चीज़ हमें देखना पड़ेगा कि A B D, A B D तीनों में क्या है, कॉमन है। ए बी डी तीनों में क्या है, कॉमन है। तो ए बी डी कॉमन है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं ए बी डी, तो कॉमन वाले को बाहर निकाल लीजिए, प्लस क्या बचा, सी प्लस आपका सी बार बचा, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। इसकी वैल्यू आपकी क्या होगी, वन होगी, आपको पता है। ए बी डी डॉट आपका क्या होगा, वन होगा, ठीक है। ये चीज़ आपको पढ़ाया गया है ना कि यक्स प्लस यक्स का बार बराबर क्या होगा, वन होगा, तो वही चीज़ तो यहाँ पे है, तो इसको अलग से समझाने की ज़रूरत तो है नहीं। तो आपका ये आंसर कितना आ गया, ए बी बार और डी बार आ गया। देखिए यहाँ पर तीन गेट लग रहा था, अब यहाँ पर जो है कितना गेट लगेगा, तो बार था तो और गेट लगेगा, क्योंकि जितने बार हैं उस उतने ही यहाँ पे गेट लगेंगे। ध्यान से देखिए, एक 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 नए एक नाट गेट, एक नाट गेट, दो नाट गेट, तीन नाट गेट, चार नाट गेट, पाँच नाट गेट, छः नाट गेट, सात नाट गेट, ठीक है, सात हो गया। फिर फोर वेरिएबल्स हैं, तो ये सब तो मल्टीप्लिकेशन में है, तो दो एंड गेट हो गया, सात नाट गेट हो गया और एक आर गेट हो गया, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा गेट लगे, जबकि यहाँ पे क्या है, एक एंड गेट लगेगा, तीन नाट गेट लगेगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। अब जैसे एक एक्सप्रेशन आपका और दिया है क्वेश्चन, एक दिया है आपका X Y Z X Y Z X Y Z X Y Z X Y Y थोड़ा कम अच्छे से बनता है, X Y Z X Y Z X Y Z X Y Z, ठीक है, ये हो गया। तो कितने वेरिएबल्स हैं, एक तीन वेरिएबल्स हैं, ठीक है, तीन वेरिएबल्स हैं। एक एक्सप्रेशन दिया है, यहाँ पे वाई मत लिखिए, यहाँ पर आप ए लिख दीजिए, ठीक है। ए बराबर, ये कोई क्वेश्चन है, ये बराबर कोई एक्सप्रेशन दिया है एक्स वाई जेड के फॉर्म में, इसमें तीन वेरिएबल्स हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप, अभी तो इसके ऊपर नॉट गेट लगेगा, इसके ऊपर बार है, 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 ये वाई जेड इसके ऊपर बार है, फिर उसके बाद जेड के ऊपर बार है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। तो अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए इन दोनों में क्या चीज़ समान है, इन दोनों में पहले देखिए x bar Z bar, x bar और जेड बार, तो दो चीज़ क्या है, कॉमन है, तो इसको पहले आप कॉमन को अलग कर लीजिए, यक्स बार और जेड बार कॉमन को कॉमन कर लीजिए जो दोनों में कॉमन है। फिर क्या बचेगा, वाई बार और प्लस आपका वाई, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें देखिए क्या चीज़ कॉमन है, जेड बार जेड बार दोनों में कॉमन है, यक्स यक्स दोनों में कॉमन है, ठीक है, तो x Z bar, x Z bar common हो गया। इसमें क्या है, वाई वाई बार प्लस आपका वाई, ठीक है, दोनों में वही चीज़ आया। तो इसकी वैल्यू तो आपको पता है कि वन होगी, पहले ही आपको बता दिए थे। तो यक्स बार जेड बार, इसकी वैल्यू क्या होगी, वन होगी। वाई बराबर अगर आप जीरो रखेंगे तब भी बनाएगा और रखेंगे तब भी बनाएगा, तो प्लस आपका यक्स जेड बार, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये देखना है, देखिए यहाँ पे भी आपका वन ही आएगा, तो वन का मल्टीप्लिकेशन उसमें होगा तो उतना ही आ जाएगा। तो अब ध्यान से देखिए दोनों में क्या कॉमन है, वन से तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है, वन से कोई मतलब नहीं है। आप इसे ऐसे लिख सकते हैं यक्स जेड प्लस आपका x Z bar, x bar Z bar, x bar x Z bar, ठीक है। अब इसे सॉल्व कीजिए, इसमें दोनों में क्या कॉमन है, यक्स बार कॉमन है, नहीं नहीं यक्स बार नहीं कॉमन है, जेड बार कॉमन है, तो आप यक्स बार प्लस आपका यक्स लिख सकते हैं। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी, तो जेड बार आएगा बराबर आपका ये वन आ गया, बराबर जेड बार आ गया, ठीक है। ये बराबर आपका ये जो आंसर आ गया वो जेड बार के बराबर आ गया। देखिए इसका मतलब क्या है, वन इनपुट नॉट गेट के बराबर है। इतना बड़ा जो एक्सप्रेशन है, इतना बड़ा जो एक्सप्रेशन है वन इनपुट नॉट गेट के क्या है, बराबर है, ठीक है। कैसे, अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप कोई इनपुट दे रहे हैं तो नॉट गेट में एक ही इनपुट होता है तो जेड होगा, तो ये जेड इनपुट देंगे तो इधर जेड बार आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये नॉट गेट का कमाल है। तो एक्सप्रेशन से चीज़ों का रिजल्ट जो है बहुत आसानी के साथ क्या हो जाता है, निकल जाता है। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, कुछ और एक्सप्रेशंस मैं सॉल्व करवा दे रहा हूँ। बस ये है कि ऊपर जो फार्मूलाज वगैरह आपको बताया गया है ना, उसको सॉल्व करने की ज़रूरत है। अब जैसे y बराबर एक एक्सप्रेशन दिया है, A B C plus A B C plus A B C plus A B C, यहाँ डबल बार रहेगा, A bar C bar, A B C bar, B bar C bar, ठीक है। तो इस एक्सप्रेशन को आपको सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे? अब देखिए दोनों में बी सी क्या है, कॉमन है, B C bar, B bar C bar, B bar C bar common है, तो इसको इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं कि बी बार और सी बार कॉमन है, तो ए प्लस आपका ए बार आ जाएगा। इन दोनों में देखिए क्या चीज़ कॉमन है, तो इसको आप ऐसे लिख दीजिए ए बार, इसमें अगर कॉमन की बात करेंगे तो कॉमन ए बार कॉमन है, बस ए बार कॉमन है, उसके बाद तो कुछ कम होने वाला है नहीं, इसको ऐसे लिख दीजिए, ठीक है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, थोड़ा मिस्टेक हो सकता है, भूल से गलती पे किसी पे भी लग जा सकता है। तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, B bar C bar plus A B C plus आपका ए बी सी, ठीक है, इतना कर सकते हैं। अब बी सी किस में कॉमन है, बी बार सी बार किस में कॉमन है, या बी बार कि सी बार किस में कॉमन है, इसमें कॉमन है ये वाला, ठीक है। तो सी बार आप पहले कॉमन ले लीजिए, सी बार कॉमन लेंगे तो क्या लिख सकते हैं, बी बार प्लस आपका ए बार आपका बी हो जाएगा, या फिर B bar B A bar हो जाएगा, ए बार, ठीक है। देखिए इसमें सी बार कॉमन है ना, इसमें C bar common, C C bar common ले लीजिए तो B bar plus B A bar हो जाएगा, या A B bar A bar B हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, प्लस आपका ए बार बी बार और सी हो जाएगा।
ठीक है। तो एक फार्मूला आप लोग पढ़े थे कि जैसे यक्स प्लस आपका यक्स बार वाई बराबर आपका यक्स प्लस वाई लिख सकते हैं, ठीक है। और आपका यहाँ पे क्या है, सी कॉमन लिया ना, तो ए बार आपका बी हो जाएगा। हाँ वही चीज़ है, थोड़ा इसको देखना पड़ेगा कि कौन सा रूल्स इसमें अप्लाई किया है। देखिए यक्स वाई, यहाँ पर किसके ऊपर बार है, बी बार ए बार है, और क्या है आपका बी है, ठीक है। तो जिस पे बार नहीं है उसको अलग किया गया है। देखिए यक्स प्लस वाई, तो यहाँ पर क्या है, अब ये फार्मूला कैसे बन रहा है, बी बार प्लस आपका बी और आपका क्या है ए बार बन रहा है, बराबर क्या लिख सकते हैं, B bar plus A bar लिख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए जिस पे बार नहीं है उसे यहाँ पे लिखा गया है, तो यहाँ पे जिस पे बार है उसको लिखा जाएगा। क्यों लिखा जाएगा, क्योंकि दो बार बार है ना, तो अलग तो नहीं हो पाएगा। तो इसे क्या लिखेंगे आप, बी बार और ए बार हो जाएगा। तो यहाँ पर ये दो दोनों चीज़ें क्या हैं आपके, इन दोनों के ऊपर क्या है, बार है, तो इसे आप इस तरीके से क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर जिसके ऊपर बार नहीं था उसको इस तरीके से लिखा गया, ठीक है। तो यहाँ पर दो के ऊपर बार है, ठीक है, और यहाँ पर एक के ऊपर क्या था, बार था, तो एक के ऊपर बार था तो उसको नहीं लिखा गया था, ठीक है। अब यहाँ पर इसके ऊपर बार नहीं है तो इससे तो नहीं बन पाएगा, तो इसको आप किस तरीके से लिख सकते हैं, B bar plus A bar लिख सकते हैं। इसको मैं सिद्ध करके दिखा भी सकता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा। अभी इसको सॉल्व कर देते हैं, फिर आपको मैं उसको सिद्ध करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो सी बार और यहाँ पर आप लिख सकते हैं B bar plus A bar plus A bar B bar और सी बार। अब सी बार मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, बी बार प्लस आपका C A, C bar A bar plus A bar B bar और सी बार, ठीक है। अब इसमें कॉमन लेने की ज़रूरत है जहाँ तक है, इसमें अगर आप ए कॉमन लेते हैं, ए बार कॉमन लेते हैं, तो C bar B bar plus A bar आप कॉमन ले लीजिए तो सी बार प्लस आपका बी बार सी हो जाएगा। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, जैसे इसको आप लिख सकते हैं वैसे इसको भी लिख सकते हैं, उसी के फॉर्म में है, ठीक है। तो आप C bar B bar plus आपका ए बार, फिर इसको क्या लिख सकते हैं, C bar plus B bar लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे फिर इसका हो सकता है कि गुणा हो जाए, तो C bar B bar plus A bar C bar plus A bar B bar, ठीक है। यही आपका आंसर है, इतना ही सिंप्लीफाई किया है, ठीक है, इसके आंसर में। तब भी ये काफ़ी हद तक क्या हो गया, सॉल्व हो गया। यहाँ पे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, बस इस चीज़ को आपको क्या करना है, समझना है। यक्स प्लस यक्स बार बराबर इतना को आप इतना लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्या करना है, ध्यान देना है। ये हो गया। तो काफ़ी लंबा वीडियो बन गया एक हिसाब से अगर देखा जाए तो। पहले इतना आप लोग सॉल्व कीजिएगा, फिर उसके बाद जो है ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिसे आप सॉल्व कर सकते हैं। अब एक आएगा आपका डिमॉर्गन थ्योरम, ठीक है। डिमॉर्गन थ्योरम के बारे में आपको क्या करेंगे, बताएंगे। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइए। थर्ड सेमेस्टर में स्टूडेंट्स काफ़ी कम हैं, ठीक है। आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद।